हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल NAVI CLASSES में। आपकी बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी जो कि CTU conductor की वैकेंसीज आई हैं, इसके रिगार्डिंग कि हम CTU conductor के या ड्राइवर के पेपर के लिए कहाँ से प्रिपेयर करें। तो उसके लिए मैं आज आपको बताऊंगी कि आपको कैसे और कहाँ से कौन सी बुक्स आपके लिए अच्छी रहेंगी। और साथ ही में एक जो और पेपर हुआ था 2020 में कंडक्टर का, वो वाला भी एक कैंडिडेट ने हमें पेपर भेज दिया था, तो वो भी आपके साथ हम डिस्कस करेंगे, वो करेंगे हम कोशिश करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और जो पहले दो पेपर थे उनकी पीडीएफ जो मैंने थी वो telegram ग्रुप पर डाल दी थी। कुछ कैंडिडेट्स ने कहा कि वो telegram यूज़ नहीं करते, तो मैं आपको फिर भी ये बोलूँगी कि आप telegram डाउनलोड कर ही लीजिए, क्योंकि आगे आने वाली जो भी वीडियोज़ होंगी उनकी पीडीएफ जो है आपको telegram पर ही मिलेगी। तो देखते हैं इसमें सब्जेक्ट वाइज आपके लिए। देखिए ओवरऑल अगर बोलूँ तो कि जिसमें सारी चीज़ें आती हों तो ऐसी तो कोई मैं ख़ास बुक आपके लिए मुझे लगी नहीं, फिर भी अगर इन फ्यूचर अगर लगेगी तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। बाकी जो है आप कंटेंट वाइज आप इसके जो है पार्ट वन एंड पार्ट टू की सब्जेक्ट वाइज अगर आप बुक देखें तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेटर रहेगा। जैसे कि फर्स्ट आपका दे रखा है कि न्यूमेरिकल एबिलिटी आएगी फिफ्टीन मार्क्स की। जिनका मैथ्स वगैरह अच्छा है उनको तो प्रैक्टिस सेट्स चाहिए, सिर्फ उनको बुक की कोई ज़रूरत है नहीं। जैसे कि आप आ, सबसे अच्छी टेस्ट बुक सीरीज़ है, वहाँ से आप जो है टेस्ट अटैम्प्ट कर सकते हैं। बहुत ही वहाँ पर फ़ी चार्जेस भी कम होते हैं और कुछ टेस्ट तो आपको फ्री में भी करने को मिलते हैं, तो आप वहाँ से भी कर सकते हैं। और अदरवाइज़ अगर आपका मैथ कमज़ोर है तो आपको सबसे पहले मैं सजेस्ट करूँगी कि एन सी ई आर टी बुक्स आप करें। एन सी ई आर टी बुक्स जो है आप सिक्स्थ स्टैंडर्ड से लेकर के और टेंथ स्टैंडर्ड तक की एन सी ई आर टी बुक्स आप फॉलो करें सबसे पहले, क्योंकि जो चीज़ जो बेस एन सी ई आर टी क्लियर करती है वो आपका कहीं से भी नहीं हो सकता। और आपका सोल्यूशन मतलब आप चाहें देखना तो बहुत सारे ऐसे चैनल हैं आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगे जिन जिन्होंने जो है चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज जो है हर क्लास का हर टॉपिक जो है अच्छे से करवाया है, तो आप उनको भी फॉलो कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपको कहीं कहीं प्रॉब्लम आती है तो सिर्फ आप वही टॉपिक्स सिर्फ देख सकते हैं। बाकी अगर कोई आप ऐसी बुक जो है कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए, तो मैथ्स की बुक्स जो आती है एक एसएससी के लिए स्पेशली डिज़ाइन की गई है राकेश यादव द्वारा, तो राके वो बुक जो है वो काफ़ी अच्छी पड़ती है, बट इतना हाई लेवल का मैं कहूँगी यहाँ पर आएगा नहीं। अगर आपके एन सी ई आर टी के बेस क्लियर हैं तो आप आराम से कर लोगे, पर फिर भी अगर आप अच्छे लेवल का करना चाहते हो तो राकेश यादव की जो बुक है वो आपके लिए बेस्ट रहेगी। फिर बात करते हैं इंग्लिश कहाँ से करनी है। इंग्लिश आपकी टेंथ स्टैंडर्ड तक की आएगी और टेन क्वेश्चंस आएंगे, जिनमें आपको कुछ ग्रामर का पोर्शन देखने को मिलेगा, जैसे कि आपको सिनोनिम्स सॉरी जैसे कि आपको जैसे प्रीपोजिशन वगैरह, जैसे कि वॉइस स्पीच वगैरह, इनसे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस और सिनोनियम एंटोनियम्स, ये तो आपकी वोकैब पर डिपेंड करता है। तो वो जितना आपको टाइम मिले वो आपके लिए ज़रूरी नहीं है कि इसी एग्ज़ाम के लिए, आपके हर पेपर में वो चीज़ें आती हैं और वो आपके वोकैब को अच्छा बनाती हैं। तो आप कहीं से भी आप वो है जितना हो सके आप नए वर्ड सीखते रहिए और इधर से उधर जो पिछले एग्ज़ाम्स में आए हैं, चाहे वो एसएससी के एग्ज़ाम रहे हों, चाहे वो रेलवे के एग्ज़ाम रहे हों, चाहे वो सीटीयू के ही पुराने एग्ज़ाम रहे हों, आप वहाँ से जो है उनको कवर कीजिए। और अगर बुक की बात करूँ तो ऑब्जेक्टिव इंग्लिश आती है बाय एसपी बख्शी, तो वो मैं सजेस्ट करूँगी आपको, मेरे हिसाब से जो बेस्ट बुक है आपको कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए। फिर बात आती है general knowledge and general behaviour की। तो देखिए जीके की जो बुक रहती है, ल्यूसेंट की बुक जो है वो फॉरएवर बेस्ट रहती है, चाहे आपका कोई भी एग्ज़ाम रहा हो, उसके लिए स्टैटिक जीके में आपको जो है ल्यूसेंट की बुक का कोई मुकाबला नहीं है, तो आप वो पढ़ सकते हो। वहीं से मतलब जो है उसमें अलग अलग एस्पेक्ट्स में आपको कवर करवाया जाता है। <clears throat> फिर आता है एलिमेंट्री कंप्यूटर नॉलेज। और देखिए इसमें जो है कंप्यूटर नॉलेज वैसे तो आपकी जो है बेसिक लेवल की आएगी, बट फिर भी जैसे कि जीके की भी आती हैं और कंप्यूटर की भी उपकार पब्लिकेशंस की जो बुक्स आती हैं उपकार वालों की, वो उनकी लैंग्वेज काफ़ी सिंपल होती है और मतलब थोड़े से एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस उसमें सही होते हैं, तो मैं उसको फिर भी सही मानूँगी अगर आप कंप्यूटर की बुक लेना चाहें। बाकी जो इतना कुछ टफ कंप्यूटर में आता नहीं है, अगर आप सिर्फ और सिर्फ जो है प्रैक्टिस सेट्स अगर आप लगाएंगे तो वो तो भी आपका हो जाएगा कंप्यूटर का। और वो आपको जैसे टेस्ट बुक का बहुत ही आपको कम में मिल जाता है, पूरा ईयरली पास आप लीजिए और जो भी एग्ज़ाम्स आपके आने वाले हैं आप वो आराम से निकाल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है किसी एक पर्टिकुलर पेपर के लिए, बल्कि सभी के लिए। और टेस्ट बुक पे जो ये पार्ट सेकंड है ना, इसका तो बहुत अच्छे से आपको मिलेगा। इसके एमसीक्यूज़ आपको इतने अच्छे से आपको कहीं पर भी नहीं मिलेंगे प्रैक्टिस के लिए, जितनी अच्छी एक्सप्लेनेशन के साथ आपको टेस्ट बुक देगा। तो ऐसा नहीं है कि टेस्ट बुक के साथ मेरा कोई, अगर कुछ मैं अपना कूपन कोड वगैरह शेयर करवाती कुछ होता, अगर कुछ ऐसा कमीशन नहीं है बिल्कुल भी। आपने अगर पूछा तो मैं अपने एक्सपीरियंस के बिहाफ पर ये आपको बता रही हूँ। बाकी अगर बुक की अगर मैं बात करूँ, क्योंकि देखिए फिफ्टी मार्क्स का आपका ये वाला पोर्शन रहने वाला है और ये बहुत अहम हो जाता है क्योंकि ड्राइवर और कंडक्टर के लिए ये जो है ये पार्ट सबसे ज़्यादा मार्क्स जो स्कोरिंग है। तो इसके लिए एक बुक है मोटर यान कानून करके, आपको अगर कोई और बुक पता है तो आप वो भी परचेज़ कर सकते हो जो आपको अच्छी लगे, लेकिन मोटर यान कानून करके जो है एक बुक आती है जिसमें बहुत अच्छी से एक्सप्लेनेशन भी दी हुई है। और ये बुक जो है ये मनोज पब्लिकेशन की बुक है, मनोज पब्लिकेशंस की।
तो यहाँ से आप ये बुक आप कर लेना परचेज़, ये आपके लिए, ये अगर बुक परचेज़ करने की बात हो तो मैं आपको ये वाली और फिर या आपको ल्यूसेंट तो अगर आपकी, आपके पास कॉमनली मिले ही अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रही हैं तो हर घर में ल्यूसेंट तो ज़रूर मिलती ही है। तो आपको जैसे मैंने बताया, आपके लिए बुक्स मैंने कुछ बताई हैं, बाकी मैं कोशिश करूँगी कि टॉपिक वाइज आपको करवाने की, कि जो भी जिस भी टॉपिक से पिछले पेपरों में उनको रिव्यू अच्छे से करके कि ज़्यादा पूछा गया है वही वाले टॉपिक्स आपको कवर करवाए जाएं पहले अच्छे से। तो उसके लिए आपका साथ बहुत ज़रूरी है। चैनल को सब्सक्राइब करना है और जितना हो सके आपने शेयर भी करना है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो है कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़ सकें और हम अच्छे से अच्छा कंटेंट आपके लिए ला सकें। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और शेयर भी कर देना। अगर चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करना है और telegram पर भी NAVI CLASSES से हमारे चैनल को ज्वाइन करना है। Thanks for watching this.